हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, आज एक जो कढ़ाई मैंने ली है वो काफ़ी ज़्यादा जो जल चुकी है। जो इसमें जो तेल है ना वो अच्छे से एक मतलब इसका एक परत ही जम चुका है, जो ऐसे छुड़ाने से जल्दी छूटेगी नहीं। तो बहुत ही अच्छा तरीका लेकर आई हूँ जिसमें आपको कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और ये जो पूरा जला हुआ है ना ये अच्छे से छूट जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आएगा तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे इसी तरीके के यूज़फुल वीडियोस मैं लगातार अपलोड करती हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको हम साफ़ करेंगे। तो यहाँ पर पहले गैस को हमें ऑन कर लेना है और ये जो जली हुई कढ़ाई है ना ये हमें डायरेक्ट इसके ऊपर रख देना है, क्योंकि ये पीछे के साइड से में ज़्यादा जली हुई है। तो इस तरीके से इसको गर्म कर लेंगे और एक तरफ कढ़ाई में रख देंगे खूब सारा पानी। इतना पानी कि ये जो छोटी वाली कढ़ाई है ना जो जल चुकी है वो इसके अंदर अच्छे से डिप हो जाए। उसके बाद दो चम्मच भर के इसमें हमें डाल देना है नमक और इस पानी को अच्छे से गर्म होने देना है। और एक तरफ जो ये कढ़ाई जो गर्म हो रही है ना अच्छे से जब गर्म हो जाए हर तरफ से इसको पलटते हुए जिधर जिधर जली हुई है ना हर तरफ से अच्छे से गर्म कर लेना है, क्योंकि जब कढ़ाई या तवा जब ज़्यादा गर्म होता है ना उस वक्त उसकी क्लीनिंग करते हैं तो बहुत ही अच्छे से वो साफ़ होती है। तो आप देख सकते हैं साइड में भी ये जला हुआ है, तो हर तरफ घुमा घुमा के इस तरीके से हमें इसको गर्म कर लेना है, जिससे इसकी जितनी भी गंदगी है वो थोड़ी सी लूज़ हो जाए। उसके बाद हमें इसको ठंडा नहीं करना है, गरम गरम ये कढ़ाई हमें लेना है और ये जो पानी गर्म हो गया है ना इसमें हमें रख देना है। तो यहाँ पर कढ़ाई जो है इसके अंदर रख देती हूँ। देखिए इस तरीके से एक शौक सा लगता है, जिससे जो इसका गंदगी है ना वो सीधे एकदम से लूज़ हो जाता है। उसके बाद इसमें हमें ऐड करना है इनो। तो इनो थोड़ा सा अंदर में भी डाल देंगे और थोड़ा सा बाहर में भी इस तरीके से डाल देंगे। उसके बाद इस पानी को अच्छे से हमें खौलाना है दो चार मिनट के लिए, जब ये अच्छे से पूरा जो इसमें जला हुआ है ना ये लूज़ ना हो जाए। तो इस तरीके से अच्छे से हमें बॉईल करते जाना है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हमें क्या करना है कि गैस को ऑफ़ करना है और ये जो कढ़ाई है ना इसको हमें निकाल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो बर्तन से भी आप इसको अगर निकालेंगे ना तो इसकी जो जली हुई परत है ना इतनी ज़्यादा लूज़ हो गई है कि ये अपने आप निकल रही है। तो अब हमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी इसको साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई को निकाल लेती हूँ और ये जो पानी हमने रखा था ना जिसमें हमने इनो और नमक रखा था, तो ये वाला पानी आप अपने सिंक में डाल लीजिए, क्योंकि कभी कभार ब्लॉकेज की प्रॉब्लम होती है ना तो वो इस पानी से क्लियर हो जाएगी। तो इस पानी को हमें वेस्ट नहीं करना है, इस तरीके से इस्तेमाल कर लेना है। अब ये जो कढ़ाई है ना जो जल चुकी थी इसको साफ़ करते हैं। तो इस तरीके से एक स्क्रबर ले लीजिए और एक कपड़े की हेल्प से इसको पकड़ लीजिए, क्योंकि हमें इसको गरम-गरम ही साफ़ करना है और गरम में ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, जिससे हाथ वगैरह पकने के डर रहते हैं। साथ के साथ नीचे स्लिप हो रहा था तो आप एक कपड़ा रख लीजिए। उसके बाद बहुत ही अच्छे से ग्रिप बनेगी, जिससे आप इस कढ़ाई को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर पाएंगे।
तो ज़्यादा हमें रगड़ना नहीं पड़ेगा, हल्का स्क्रबर से ही आप इस तरीके से घस दीजिएगा ना तो जी ये कढ़ाई है बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से जो है इसकी जितनी भी जली हुई जो परत थी वो निकल चुकी है। पहले कढ़ाई कैसी थी और अब कैसी है। तो इस तरीके से थोड़ी देर आप अगर इसको रगड़िएगा तो अच्छे से ये क्लीन हो जाता है। तो जहाँ पर भी कॉर्नर पे आपको लगता है कि जला हुआ है वहाँ पर इस तरीके से इसको साफ़ करिए। तो इस तरीके से इनो और नमक के पानी में इसको रख कर हल्की थोड़ी देर के लिए गर्म करने से क्या होता है ना, इसकी जो लेयर है जली हुई वो थोड़ी सी लूज़ हो जाती है। तो उसके बाद अगर हम स्क्रबर से साफ़ करते हैं तो बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाती है। और अगर ड्राई लगे तो थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इस तरीके से आप उसको रगड़ते जाइए तो अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो यहाँ पर अच्छे से साफ़ हो चुका है। तो चलिए इसको आपको साफ़ पानी से धो के दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही अच्छे से जो कढ़ाई है एकदम चमचमा चुकी है। पहले कैसी कढ़ाई थी और अब कैसी है, पूरी जो है तेल की जली हुई परत इस पर जमी हुई थी पीछे साइड में, तो वो सब अच्छे से क्लीन हो चुकी है। तो इस तरीके से अगर आपके पास भी जली हुई कढ़ाई है तो आप इसको साफ़ करिए। और ये मेथड आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलती हूँ कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.